मल्टीनेशनल चेन हो, इंडियन हो या इंटरनेशनल हो, उसके भी मालिक का नाम तो लिखना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल क्लैरिटी है। देखिए मुझे लगता है शायद <clears throat> देखिए मुझे लगता है शायद इनको जानकारी नहीं होगी। ये सेंट्रल कानून है, खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006, ये केंद्र सरकार का कानून है, भारत सरकार का बनाया हुआ कानून है।
आप दे दीजिए। चौगांवकर साहब आ रहा हूं,
इंप्लीमेंट करने का काम राज्य सरकार के एजेंसीज का होता है।
मनमोहन सिंह जी की सरकार का बनाया हुआ।
इंप्लीमेंट करने के काम में उत्तर प्रदेश की सरकार इंप्लीमेंट कर रही है। हर राज्य सरकार को इंप्लीमेंट करना चाहिए, हम इस बात की अपेक्षा करते हैं, और पारदर्शी होना चाहिए। इसको लेकर आपत्ति अगर कोई हो तो आपत्ति बताइए। इसमें किसी के साथ भेदभाव नहीं किया गया है कि क्रिश्चियन अपना नाम नहीं लिखेगा या केवल मुसलमान ही अपना नाम लिखेगा, ऐसा नहीं है ना। सबको अपना नाम लिखना चाहिए। और ये नियम मैं फिर पूछ रहा हूं कि कोई पुलिस का कांस्टेबल अगर खालिद है तो क्या वो अब नेम प्लेट नहीं लगाएगा?
मैं आपकी बात से सहमत हूं, मुझे भी आपत्ति नहीं।
क्या मुस्लिम हम खालिद अपने पुलिस कांस्टेबल हैं, हम इंस्पेक्टर हैं, दरोगा हैं, हम नाम नहीं लगाएंगे?
और बल्कि ऑल इंडिया जमाती इस्लामी संगठन ने भी इसकी की है, इसका समर्थन किया है, हमें कोई आपत्ति नहीं है।
कांस्टेबल है वो, दरोगा हो, पुलिस हो, किसी भी जाति मजहब का हो, अपना नाम उसको नेम प्लेट लगानी पड़ती है। ये नियम है भाई, सबके लिए है, बराबर का है, पारदर्शी है। और कोई पुलिसकर्मी अगर मिसबिहेव करेगा तो हमें पता चलेगा कि किस पुलिसकर्मी ने किया है, नेम प्लेट उसकी लगी रहती है। तो ये नेम प्लेट लगी होनी चाहिए। हम डिबेट कर रहे हैं, सबकी नेम प्लेट ऊपर लगी हुई है कि कौन किस सज्जन ने क्या बात कही है, सबका नाम लिख करके साथ में आता है। इससे आपत्ति क्या है? बड़े अरमान से माँ बाप नाम रखते हैं, इन नाम को छुपाना क्यों चाहते हैं?
नहीं नहीं, वो नहीं छुपाना चाह रहे हैं भाई।
समझ नहीं आ रहा है कि नाम छुपाने के पीछे मंशा क्या है, क्यों छुपाना चाहते हैं?
जरा विकास को ये विवेक जो लाइव है, संजय जी आ रहा हूं, समीर चौगांवकर साहब और शुक्ला साहब, शुक्ला शुक्ला जी के पास जा रहा हूं। शुक्ला जी वरिष्ठ पत्रकार, सुनील शुक्ला जी। शुक्ला जी, दुकानदारों को दिक्कत नहीं है, ढाबे वालों को दिक्कत नहीं है, ठिया वालों को दिक्कत नहीं। बोले भैया हमें तो नाम लगाना, हम लगा लेंगे, हमें क्या दिक्कत है, नियम आया है, किसी ने बताया नहीं बताया, हम कर लेंगे। दिक्कत मनोज सिंह काका जी को ज्यादा हो रही है, दिक्कत सोनू सूद को हो रही है, वो शबरी जी के बेर से कंपैरिजन कर दे रहे हैं। शुक्ला जी आप मुझे बताइए sir, you are a senior journalist, आप पूरा देश घूमे होंगे सर, आपने, मैं नहीं मानता कि कोई भी धर्म कोई भी मजहब थूकी हुई रोटी या गंदगी को बोलता है। ये लोगों, ये उन लोगों की खुराफात है जो आपसी सौहार्द बिगाड़ना चाहते हैं और हु आर मेंटली सिक. तो इसमें टारगेट कहां हो रहा है शुक्ला साहब, प्लीज मैं समझ नहीं पा रहा हूं, प्लीज एक्सप्लेन सर। आपको लगता है सर टारगेट हो रहा है, बाबा टारगेट कर रहे हैं? Sunil Shukla ji, audio sir. Shukla ji आपका म्यूट हो गया, अनम्यूट कर देंगे sir, thank you. Sunil ji, Sunil ji sir audio नहीं आ रहा है, सुनील जी ऑडियो नहीं आ रहा है, माफी चाहता हूं, मैं सीधा जा रहा हूं ओमकार चौगांवकर साहब के पास।
पंखा सब पंखा सब
चौगांवकर साहब, समाजवादी पार्टी बोल रही है टारगेट हो रहा है, ओमकारेश्वर जी बोल रहे हैं टारगेट हो रहा है, संजय मिश्रा जी आ रहा हूं, लोग ज्यादा हैं, संजय डालमिया जी आ रहा हूं, लेकिन मेरे को चौगांवकर साहब जरा समझाइए ना टारगेट क्या हो रहा है, मैं नहीं समझ पा रहा हूं सर।
देखिए ऐश्वर्य
देखिए ऐश्वर्य भाई, उत्तर प्रदेश सरकार का जो ऑर्डर आया है वो सबके ऊपर समान रूप से लागू है, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो।
हरे साहब आ रहा हूं।
हिंदू दुकानदार होगा तो भी उसे नाम लिखना होगा, मुसलमान होगा तो भी नाम लिखना होगा। अगर उत्तर प्रदेश की सरकार किसी संप्रदाय को टा-, टारगेट करती तो कहते कि हिंदू नहीं लगाएंगे, सिर्फ मुसलमानों के लिए अनिवार्य होगा। सबको नाम लगाने की, अ, कहा गया है, हिंदू लगा रहे हैं, मुसलमान भी लगा रहे हैं। अब इसमें दिक्कत किसको है? इसमें दिक्कत है मौलाना मुलायम की पार्टी के प्रवक्ता काका साहब को। और क्यों है? क्योंकि ये वही पार्टी है जिसने राम भक्तों पर गोलियां चलाई थी। मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति करते रहते हैं, मुसलमानों के वोट चाहिए, और जो समाज के अंदर विभेद करके जो राजनीति करते हैं, दो वर्गों को बांटकर जो राजनीति करते हैं, जो इस देश के अंदर सबके साथ मिलकर रहना चाहते हैं, उन्हें ये बताते हैं कि हम स्वागत कर रहे हैं, आप हिंदुओं से लड़ो, हम आपके पीछे खड़े हैं।
बोल रहे हो तुम? किसके बारे में कौन सा शब्द बोल रहे हो? बेवकूफ हो क्या तुम? विश्लेषक हो क्या? क्या तुम्हारे शब्द हैं? माफी मांगो तुम। नेताजी, नेताजी इस देश को, नेताजी को इस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला हुआ है, नरेंद्र मोदी जी ने दिया है, दलाल कहीं के।
और यह वर्ग है जो भड़काना चाहता है।
क्या बात कर रहे हो तुम? किस तरह का विश्लेषक हो?
और इसी में एक अभिनेता का बयान आता है श-, शबरी को लेके कि शबरी के झूठे बेर
क्या पता है तुमको? किस तरह की भाषा बोल रहे हो तुम? दलाल।
हाँ, सोनू सूद, सोनू सूद ऑन है।
खाए थे। अरे भैया, शबरी ने झूठे बेर क्यों दिए थे? शबरी की ये श्रद्धा थी कि राम भगवान को खट्टे बेर न चले जाए। वो स्वाद लेके देख रही थी कि जो मीठा बेर होगा वो मैं अपने प्रभु राम को दूंगी, प्रभु राम को मैं खट्टा बेर नहीं दूंगी। ये उसकी श्रद्धा थी और उसको सोनू सूद किस तरह से लेके जाते हैं। तो मुझे लगता है कि यह जो कांग्रेस है, जो समाजवादी पार्टी है, जो मिलकर चुनाव लड़ती है, जब मिलकर समाज में विभाजनकारी ताकतों को बढ़ाना चाहते हैं और मुसलमानों से कहना चाहते हैं कि आप लड़ो, हम आपके साथ हैं, क्योंकि आप लड़ोगे मजबूत होगा, आप लड़ोगे तो हमें सत्ता मिलेगी। यह विभाजनकारी लोग समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के द्वारा पोषित होते हैं।
सोनू सूद विजुअल्स। आचार्य जी, ये जो कमेंट आया इसमें आ गया फिल्म इंडस्ट्री आगे।
ऐश्वर्य,
सोनू सूद ने कोविड में बहुत अच्छा काम किया, मैंने कहा, लोगों ने कहा पॉलिटिक्स हो रही है।
ऐश्वर्य, ऐश्वर्य इस।
काका जी आ रहा हूं, काका जी आ रहा हूं, काका जी आ रहा हूं, आप गलत ग्राफिक्स चला रहे हैं शर्मा, आपसे नहीं होता मत कीजिए। मैं कह रहा हूं आचार्य जी, शबरी जी ने शब, आ, प्रभु श्री राम ने भी तो शबरी के झूठे बेर खाए थे।
ये किंवदंती है,
ये क्या है?
किंवदंती है।
मैं कह रहा हूं सोनू सूद ने,
नहीं, ये, ये सोनू सूद ने कलयुगी रामायण लिखी, सोनू सूद ने कलयुगी रामायण लिखी, किंवदंती है।
समझ नहीं आया, ओनली आचार्य जी ऑन एयर।
अगर आप रामचरितमानस, तुलसी बाबा कृत रामचरितमानस या वाल्मीकि के अंतर्गत जाएंगे तो वहां साफ साफ लिखा है। मैं आपको बता देता हूं, अरण्य कांड के अंदर दोहा नंबर 24, नहीं कोई कंपैरिजन नहीं साहब।
नहीं, मैं कह रहा हूं कोई कंपैरिजन है क्या?
कंपैरिजन क्या है कि धार्मिक मान्यताओं की बात है। हिंदू धर्म कहता है कि हमें झूठा नहीं खा सकते, पाप है झूठा खाना, किसी प्रकार भी साइंटिफिकली भी उसको प्रूव किया जा सकता है, गलत है।
शुक्ला जी ऑडियो ठीक हो गया, आ रहा हूं।
लेकिन समस्या यहां उत्पन्न हो जाती है कि एक धर्म मानता है कि थूके हुए खाने से बरकत होती है।
हां, नहीं, मैं नहीं मानता कि कोई भी धर्म कहता है आचार्य जी, आए, मैं, मैं आपके साथ डिसएग्री कर रहा हूं।
मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं, मैं किताब का नाम ले रहा हूं, मैं किताब का नाम ले रहा हूं ऐश्वर्या जी, किताब का, मैं किताब का नाम ले रहा हूं, मैं पेज नंबर बता रहा हूं, मैं पेज नंबर बता रहा हूं।
Can I be on air now? नहीं, मैं ये नहीं, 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 आप किसी, आप मानिए, अब मैं आप, आप मेरी बात सुनिए, मैं पर्सनली मानता हूं, मैं पर्सनली, मैं पर्सनली कहता हूं, हरीश साहब को रिलैक्स, रिलैक्स आचार्य जी, आचार्य जी मैं कहता नहीं, आचार्य जी, आचार्य जी मैं ये मानता हूं कि कोई ये नहीं बोलता ये लोग अपने आप उसको इंटरप्रेट करते हैं, गलत तरीके से इंटरप्रेट करते हैं।
हैरी साहब बैठे हैं मना कर दे, हैरी साहब बैठे हैं मना कर दे। जब ये बात ऐश्वर्या जी, जब ये बात किताबों में पढ़ाई जाएगी, मदरसों में पढ़ाई जाएगी, तो ऐसे कृत्य होंगे, ऐसे कृत्य होंगे। नहीं साहब, लिखा है, लिखा है जनाब, लिखा है लिखा है लिखा है लिखा है लिखा है
आचार्य जी गलत तरीके से इंटरप्रेट करते हैं और फिर होता है। जुनैद हैरिस साहब को लाइए। संजय जी मैं आ रहा हूं, संजय जी मैं आ रहा हूं, I know you you want to speak, आ रहा हूं संजय जी, रिलैक्स। जुनैद हैरिस साहब ऑन एयर प्लीज, जुनैद हैरिस साहब ऑन एयर प्लीज, जुनैद हैरिस साहब सफा।
लिखा है लिखा है। सईद अल बुखारी, सईद अल बुखारी वॉल्यूम चार, पुस्तक नंबर अठारह, संख्या नंबर पांच सौ तेरह।
अरे ये सब आप छोड़िए ना, ये सब आप छोड़िए, ये सब आप छोड़िए आचार्य जी, मेरी बात समझिए आप। लोग चाहते हैं ये सब, ये सब राजनेता चाहते हैं सब कि पॉलिटिक्स हो, यूपी का बाई इलेक्शन हो, कावड़ यात्रा में, ये सिर्फ किस लिए हो रहा है?
आपके सामने काका जी जा रहे हैं, आपके सामने काका जी जा रहे हैं।
ये सिर्फ, ये सिर्फ किस लिए हो रहा है? I am amazed कि सोनू सूद जिन्होंने कोविड में इतना अच्छा काम किया था वो इस तरह की टिप्पणी करेंगे।
काका जी ने जो किया, उनकी पार्टी ने धर्म देख के गोलियां चलवाई, उनके पार्टी ने धर्म देख के गोली चलवाई।
जुनैद हैरिस साहब, काका जी मैं आ रहा हूं, आपके ऊपर बड़ा आरोप लग रहा है, लेकिन मैं आ रहा हूं। हैरिस साहब आप बताइए, क्या आप सफाई नहीं चाहते? आपने कहा था आप भी चाहते हैं, हम सब, हर कोई चाहता है। ये वही करेगा जिसके दिमाग में फितूर होगा। एम आई राइट और एम आई रॉन्ग? हैरिस साहब, विजुअल्स, गंदगी वाले विजुअल्स ऑन एयर Sharma,
बिल्कुल आप सही, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, बल्कि इस्लाम में तो कहा जाता है कि अन-नज़ाफत निस्फुल ईमान, सफाई ही आधा ईमान है।
Sanjay ji on the other side and Rakesh Tripathi.
और जहां तक जूठा खिलाने की बात है, ये बिल्कुल गलत है। किसी को अनजाने में जूठा खिलाना गुनाह है।
बरकत का फिलॉसफी कहां से आई?
जानबूझकर एक साथ बैठे हैं, प्यार भाव से एक दूसरे के
बरकत की फिलॉसफी कहां से आई?
Acharya
साथ मिलकर खा रहे हैं,
बरकत की
ji, Acharya ji,
वो बिल्कुल डिफरेंट चीज है।
फिलॉसफी यहीं से आई है।
आचार्य जी, आचार्य जी, आचार्य जी, आचार्य जी वो उसको क्लैरिफाई कर रहे हैं, आचार्य जी वो उसको क्लैरिफाई कर रहे हैं,
आपको या तो उसको डिनाई करें, हदीस को डिनाई करें।
अरे भाई, साथ बैठे,
क्लैरिफाई करने दीजिए, अच्छी बात आगे जा रही है, जाने दीजिए। थैंक यू. या शर्मा आप मेरी बात नहीं सुन रहे, कहना है।
साथ बैठे हुए हैं, एक साथ मिलजुल करके खा रहे हैं, इसके अंदर साथ खाना, भाई साहब ये बरकत की फिलॉसफी है। ये बरकत की फिलॉसफी नहीं कि अनजाने व्यक्ति को आप अपना जूठा खिला दें, ये तो महापाप है कि अनजाने व्यक्ति को आप जो है उसका, उसकी आस्था के विरुद्ध उसको खिला दें।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, आचार्य जी, आचार्य जी, don't go down that line, don't go down that.
जो मुसलमान ऐसा करता है बिल्कुल गलत करता है। और इसीलिए मैं हर हाल में कहता हूं, ये मानसिक, ये मानसिक एक तरह से कह सकते हैं कि बीमारी है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो कोई भी हो, तो ये तो कोई हो, होटल वाला नहीं कर सकता है कि अपना जूठा किसी को खिला दे।
हाँ, and you and me agree on this. हाँ, और ना करना चाहिए।
हाँ, साथ बैठे एक साथ खाएं, एक बर्तन में खाएं, ये प्यार है, ये मोहब्बत है।
और मैं यही कह रहा हूं, मैं यही, भैया थूक के कौन खाता है? शुक्ला जी कोई खाता है? संजय जी मैं आ रहा हूं, शुक्ला जी आपका ऑडियो बढ़ गया, कोई रोटी लगा के थूक रहा है, ये कौन हो सकता है? ये तो वही होगा ना, या तो जो मानसिक संतुलन जिसका बिगड़ा होगा, या जो आपसी सौहार्द बिगाड़ना चाह रहा होगा, या कोई किसी से इतना मतलब गुस्सा होगा या खुंदस होगा, या वो इतना नाराज होगा कि मतलब he has to be frustrated, someone has to be frustrated to the core to do such a despicable thing.
बिल्कुल बिल्कुल।
कोई इतनी गंदी हरकत करने के लिए किसी का मानसिक संतुलन ही बिगड़ा हो सकता है, और ये सही तो नहीं हो सकती। तो सरकार क्या कह रही है? अगर कोई ऐसा करे उसको पकड़ने में आसानी होगी, सब अपना अपना नाम बताओ। शुक्ला जी ये टारगेटिंग कैसे है सर?